Hello friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और आज इस वीडियो में हम लोग सिनोनिम का Part-11 करेंगे। इससे पहले के सभी वीडियोस हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं। आई होप आप सभी ने वो सारे ही वीडियोस देख लिए होंगे और अभी भी अगर उसमें से कोई भी वीडियो देखना बाकी है तो उसे आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके इजीली देख सकते हैं। So now without wasting much time हम अपना आज का ये वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं और चलते हैं पहले वर्ड की तरफ। पहला वर्ड है हमारा स्वैप। स्वैप का मतलब है टू एक्सचेंज और to give something for something else, मतलब वस्तुओं का विनिमय करना या फिर एक के बदले दूसरी चीज़ देना। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is snap. Snap का मतलब होगा to break suddenly usually with a sharp noise, मतलब किसी चीज़ का टूट जाना और उसके टूटने पे बहुत तेज़ आवाज़ होना, इसी को बोलते हैं snap. Option B is exchange. Exchange मतलब एक के बदले दूसरी चीज़ लेना, चीज़ों का आपस में विनिमय करना। Option C is break. Break का मतलब हो जाएगा to separate into two और मोर पीसेस, मतलब दो या दो से ज़्यादा भागों में बट जाना, टूट जाना। Option D is exclude. Exclude का मतलब होगा टू लीव आउट और नॉट इंक्लूड, मतलब छोड़ देना या शामिल ना करना। सभी वर्ड्स के हमने मीनिंग जान लिए और फिर हमें पता चला कि ये जो हमारा वर्ड है swap, which means to exchange, उसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी एक्सचेंज। आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है हमारा प्रूडेंट। प्रूडेंट का मतलब हो जाएगा a wise person, a sensible person who is careful enough when he is making some decision, मतलब ऐसा इंसान जो बहुत ज़्यादा बुद्धिमान है, बहुत ज़्यादा समझदार है और वो बड़ी ही सतर्कता से किसी भी निर्णय को लेता है, उसे बोलते हैं प्रूडेंट। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is wise. Wise मतलब बुद्धिमान, समझदार। Option B is cunning. Cunning का मतलब हो जाएगा clever in a bad way या फिर क्राफ्टी, ऐसा व्यक्ति जो बड़ा ही चालाक है, वो सही तरीके से या गलत तरीके से अपने एम को, अपने टारगेट को पूरा करेगा, उसे बोलते हैं cunning. Option C is frank. Frank मतलब open and direct in speech, मतलब एक व्यक्ति जो कि बड़ा ही स्पष्ट है, वो अपने थॉट्स को, अपनी फीलिंग्स को क्लियरली शो कर सकता है या क्लियरली एक्सप्रेस कर सकता है, उसी को बोलते हैं frank. Option D is severe. Severe का मतलब हो जाएगा सीरियस या फिर गंभीर। तो यहाँ पे हमने सभी वर्ड्स के मीनिंग जाने और ये जो वर्ड है हमारा prudent, which means a wise person, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए वाइस, मतलब एक समझदार या बुद्धिमान व्यक्ति। आगे बढ़ते हैं।
अगला वर्ड है हमारा कल्मिनेशन। कल्मिनेशन का मतलब हो जाएगा the highest point of something, मतलब एकदम क्लाइमेक्स या फिर पीक, किसी चीज का सबसे हाईएस्ट पॉइंट, चरम पराकाष्ठा, इसी को बोलते हैं कल्मिनेशन। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is conclusion. Conclusion मतलब the end of an event, मतलब निष्कर्ष या फिर अंतिम चरण। Option B is climax. Climax मतलब पराकाष्ठा या फिर अंतिम परिणति। Option C is abyss. Abyss का मतलब दो होते हैं, पहला मतलब होगा इसका पाताल और दूसरा मतलब हो जाएगा कोई बहुत गहरा गड्ढा जिसका बेस या बॉटम हमें पता ही ना चले कि इसका बॉटम कहाँ तक होगा। जैसे कभी बहुत गहरा कुआँ होता है ना, जो वेल होता है, जब वेल बहुत ज़्यादा गहरा हो जाता है, बहुत ज़्यादा डीप हो जाता है, तब हमें नहीं पता चलता कि उसका बॉटम कहाँ पे है। तो ऐसी ही चीज़ को बोलते हैं abyss. Option D is cultivation. Cultivation मतलब एक्शन ऑफ कल्टीवेटिंग लैंड, मतलब ग्रोइंग एंड रेजिंग क्रॉप्स, खेती जुताई करना। सभी वर्ड्स के हमने मीनिंग जान लिए और ये जो वर्ड है culmination, which means a peak और हाईएस्ट पॉइंट ऑफ समथिंग, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी क्लाइमेक्स, पराकाष्ठा या फिर अंतिम परिणति। होप आपको सभी वर्ड्स क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है हमारा स्पोरेडिक। स्पोरेडिक का मतलब होगा ओकेजनल, मतलब ऐसी चीज जो कि अवसरवादी हो, जो रेगुलरली ना होती हो, नॉट हैपनिंग रेगुलरली, जो रेगुलर ना होती हो, अवसरवादी हो, उसी को बोलते हैं स्पोरेडिक। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is surviving. Surviving का मतलब हो जाएगा रिमेनिंग अलाइव और कंटिन्यूइंग टू एग्जिस्ट, मतलब जिंदा रहना। Option B is sweeping. Sweeping मतलब having a great and important effect, बहुत असरदार या प्रभावशाली होना। Option C is irregular. Irregular मतलब अनियमित, जो नियमित ना हो, जो रेगुलर ना हो, उसी को बोलेंगे irregular. Option D is persistent. Persistent का मतलब हो जाएगा डिटरमिन्ड, चिरस्थायी या फिर सतत, किसी काम को करते रहने के लिए कृत संकल्पित होना, इसी को बोलते हैं परसिस्टेंट। तो सभी वर्ड्स के हमने मीनिंग जान लिए और ये जो हमारा वर्ड है sporadic, which means occasional, something that is not regular, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी इरेगुलर। होप आपको ये सभी वर्ड्स क्लियर है। आगे बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है हमारा क्रास। क्रास का मतलब हो जाएगा स्टूपिड, अत्यंत मूर्ख या फिर ठस बुद्धि या ठस दिमाग जिस व्यक्ति का हो उसी को हम क्रास बोलेंगे। ऑप्शन की तरफ चलते हैं। Option A is casual. Casual मतलब informal, something that is not formal, अनौपचारिक। Option B is formal. Formal मतलब औपचारिक। Option C is unrefined. Unrefined मतलब लैकिंग रिफाइनमेंट, या फिर हम इसको अनकूथ भी बोलेंगे, मतलब ऐसा व्यक्ति जो कि ऑकवर्ड हो, जो अनकल्चर्ड हो, सभ्य ना हो।
एकदम बेवकूफ़ हो, स्टूपिड हो, उसी को बोलते हैं unrefined. And option D is sterile. Sterile का मतलब हो जाएगा इनफर्टाइल या फिर unproductive, lacking the capacity to produce children, इसी को बोलते हैं स्टेराइल। तो सभी वर्ड्स के हमने मीनिंग जान लिए और यहाँ ये जो हमारा वर्ड है क्रास, जिसका मतलब हो जाता है स्टूपिड या एकदम ठस बुद्धि जिस व्यक्ति की हो वो, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी अनरिफाइंड, मतलब अनकल्चर्ड या फिर लैकिंग रिफाइनमेंट। होप आपको सभी वर्ड्स क्लियर हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपके साथ कुछ वर्ड्स डिस्कस किए। आई होप आप सभी को इन सभी वर्ड्स के मीनिंग क्लियर होंगे। अगर स्टिल डाउट है तो आप वीडियो को रिपीट करके देख सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ। और अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाएगी। कल फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.